आज हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फाइव और एक्सरसाइज आपको पता ही है सिक्सटीन पॉइंट ए है तो चलिए शुरू करते हैं। ए की बात करें तो ए पार्ट में पूछा गया है कि find the total surface area of cuboid, यानी कि क्यूबॉइड है तो और टोटल Surface Area निकालना है तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? टोटल Surface Area क्यूबॉइड का फॉर्मूला क्या है? Two into L into B plus B into H plus L into H, ये फॉर्मूला है। अब सवाल ये है कि इसमें डायमेंशंस कैसे पता करें। तो जनरली हम ट्रेडिशन की अगर हम बात करते हैं तो आपका जो area है इस तरीके से डायमेंशंस लिखी होती हैं, लेंथ, ब्रेड्थ एंड हाइट। तो इस वजह से हम ये एज्यूम करके चल रहे हैं कि हमारी लेंथ हमारी सिक्स है, ब्रेड्थ हमारी फाइव है और हाइट हमारी थ्री है। ये चीज आपको याद रखनी है। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। तो टोटल Surface Area कितना हो जाएगा? टू, लेंथ कितना है आपका six into five plus five into three plus six into three, two into thirty, पंद्रह और अठारह, तो ये कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी थ्री, दो तिया छः, दो छः बारह, one twenty six metre square. चलिए अब हमें एक चीज़ और निकालनी है, इसमें क्या चीज़ निकालनी है वो मैं बता देता हूँ। इसमें हमें एक चीज़ और निकालनी है, कॉस्ट ऑफ पेंटिंग निकालनी है लेटरल Surface Area की। तो लेटरल Surface Area के लिए तो हमें लेटरल Surface Area का फॉर्मूला भी मालूम होना चाहिए, एंड जो कि two into height L plus B. Height कितना है, हमने मैंने पहले ही बताया कि हमने ये एज्यूम किया है कि इस Ratio इस तरीके से डायमेंशंस दी हुई है, ठीक है। चलिए तो टू थ्री या सिक्स इंटू इलेवन, तो ये हो गया सिक्सटी सिक्स मीटर स्क्वायर आपका क्या आ गया, ये आया आपका लेटरल Surface Area. पर आपको तो कॉस्ट निकालनी है, तो हमें पता है कि वन मीटर स्क्वायर की जो कॉस्ट है वो रुपीज है फाइव, और हमारे पास कितना आया था सिक्सटी सिक्स मीटर स्क्वायर, तो इसकी कितनी है फाइव इंटू सिक्सटी सिक्स कितना जाएगा पाँच इकतीस, पाँच इकतीस तीन सौ तीन सौ तीस रुपए आपकी कॉस्ट आ जाएगी। चलिए अब बी पार्ट कर लेते हैं। बी पार्ट में क्यूब है और टोटल Surface Area गिवन है, तो सबसे पहले फॉर्मूला लिखो टोटल Surface Area का, एंड आपको क्या निकालना है side length and lateral surface area. तो आसान है, सिंपल सा है। हमने क्या करना है, TSA लिखा सिक्स एल स्क्वायर और इसका फॉर्मूला लिखा 600 मीटर, तो ये ये कट गया, हंड्रेड आया, लेंथ आपकी आ गई टेन। अब LSA निकालना है तो फोर एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर आपका कितना है, एल आपका टेन था तो एल स्क्वायर हंड्रेड हो जाएगा, तो हंड्रेड चार सौ मीटर सेंटीमीटर, यहाँ दिया यूनिट्स देख लेते हैं मीटर में, तो मीटर स्क्वायर। चलिए अब सी पार्ट की बात करते हैं। तो सी पार्ट में देखिए हमारे पास एक रूम है एंड और उसकी वॉल्स, रूम में सीलिंग, यानी कि जैसे एक रूम होता है, कोई रूम एज्यूम कर लें तो सीलिंग मतलब छत वाला जो पार्ट जिसमें पंखा लगा होता है और उसकी वॉल्स, उनको क्या करना है, प्लास्टर करना है। क्या करना है, प्लास्टर करना है। चीज ये ध्यान से समझना। डायमेंशंस आपको दी हुई हैं, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट की। Find the cost of plastering at the rate of 8 metre per second, metre square, पर मीटर स्क्वायर। तो आपको एक चीज याद रखनी है, यहाँ पर पूरा आपको टोटल Surface Area एक बार निकालना जरूर पड़ेगा। क्यों निकालना पड़ेगा इसकी वजह मैं बता देता हूँ, क्योंकि आपको टोटल Surface Area निकालना है। क्यों? क्योंकि आपको कॉस्ट निकालनी है, लेकिन यहाँ पर बेस को काउंट नहीं किया है। किसको काउंट नहीं किया है? बेस को प्लास्टर तो करना नहीं है, तो यानी कि उसके एरिया को माइनस करना पड़ेगा। तो क्या करना पड़ेगा, हमारा जो नेट area होगा, नेट area क्या होगा, total surface area minus area of base. अब ये क्यों किया मैं फिर से बता देता हूं आपको, क्योंकि हमें प्लास्टर सिर्फ वो बेस को छोड़कर बाकी पूरे रूम का एरिया को प्लास्टर करना है, तो यानी कि हमें टोटल Surface Area पता होना चाहिए। अब माइनस किसको करना है, बेस के एरिया को। क्यों? क्योंकि इसे तो हमने पेंट प्लास्टर ही नहीं करना है, तो इस वजह से। ठीक है, बाकी चलो सॉल्व कर लेते हैं। तो टोटल Surface Area का फॉर्मूला वही two into L into H, यानी कि three plus three into three point five plus four point five into three point five. क्यों? आ, है ना, फॉर्मूला तो आपको पता है, माइनस आपका ये हो जाएगा बेस, यानी कि length into breadth, four point five into three, है ना। सॉल्व कर लेते हैं। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री एंड thirteen, thirteen point five plus three five ज़ा फिफ्टीन, थ्री थ्री ज़ा nine and ten. Four point five into three point five को भी आपको सॉल्व कर लेना है, इतना ज़्यादा कोई हार्ड कैलकुलेशन नहीं है, सिंपल सी कैलकुलेशन है। आ, कितना कितना है, फोर पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट, तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा। माइनस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा आपका कितना आएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा twelve and one, thirteen point five, ये आ गया। तो अब सॉल्व कर लेते हैं, कितना आएगा देख लेते हैं हम कैलकुलेशन पार्ट में। यहाँ seventy nine point five minus thirteen point five आ जाता है, है ना। आपकी थ्री फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन, ठीक है। तो seventy nine point five minus करेंगे हम थर्टीन पॉइंट फाइव से, तो ये कितना जाएगा, सिक्सटी सिक्स मीटर स्क्वायर। तो ये एरिया जो है हमें प्लास्टर करना है। अब इसी की कॉस्ट निकालनी पड़ेगी, तो कॉस्ट कितनी हो जाएगी हमारी, Eight multiplied by sixty six, तो आठ छिंग अड़तालीस, आठ छिंग अड़तालीस और चार बावन, फाइव टू एट रुपीज का कॉस्ट लगेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं आपका डी पार्ट का। तो डी पार्ट में अगर हम देखें तो फोर क्यूब है जिसकी हर एक की साइड जो है आठ सेंटीमीटर है। जैसे मैं ये एक क्यूब बना दे रहा हूँ, बस एज्यूम करो कि ये एक क्यूब है, आपको भले ही स्क्वायर लग रहा हो बट एज्यूम कर लो कि ये एक क्यूब है, ठीक है, ये है इस तरीके से, ठीक है। अब इस तरीके के क्यूब को एक साइड से रख दिया, मतलब अगर हम देखें तो इस तरीके का क्यूब हमने आगे और, और ज्वाइन करके रख दिया है, ठीक है, ज्वाइन करके इस तरीके से। आपका डायग्राम मेरा थोड़ा सा अच्छा नहीं है तो एज्यूम करके रख लेना कि ये हमारा करेक्ट डायग्राम, ठीक है, ये डायग्राम। अब हर एक की साइड एट थी, तो अगर हम इस तरीके से रखेंगे तो एट फोर जा थर्टी टू, यानी कि ये हमारी मान लेते हैं लेंथ हमारी थर्टी टू हो गई। बाकी की डायमेंशंस तो सेम रहेंगी, यानी कि हाइट भी एट रहेगी और ब्रेड्थ भी एट रहेगी बस। अब क्यूबॉइड बन गया तो टोटल Surface Area निकालना है, तो TSA हमें पता है क्या है, two into L into H plus B into H plus L into B. चल लिख लेते हैं thirty two into height eight plus eight into eight plus thirty two into eight हो जाएगा, हो जाएगा, ये हो गया। चलिए अब सॉल्व कर लेते हैं तो कितना आएगा टू, और पहले तो कॉमन लेना इजी रहेगा कैलकुलेशंस के लिए, तो हम ले ले रहे हैं एट कॉमन ले ले रहे हैं, thirty two plus eight plus thirty two, और भी कॉमन हो सकता है, ये आपकी चॉइस है, ठीक है। तो चौसठ बत्तीस बत्तीस चौसठ प्लस एट कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू, है ना। तो अब इसको सॉल्व कर लो, आपका कितना है सेवेंटी टू है, तो सेवेंटी टू को मल्टीप्लाई करो एट से और फिर एट को मल्टीप्लाई करो टू से, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, one one five two metre square. इस तरीके से ही होगा आंसर, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। ई पार्ट कर लेते हैं, तो ई पार्ट में अगर हम देखिए रेक्टेंगुलर सीट है जिसमें लेंथ आपकी ट्वेंटी टू सेंटीमीटर है एंड टेन सेंटीमीटर वाइड है। अब इसका क्या करा है हमने, रोल करके अलोंग, आपका एक सिलेंडर बना लिया अलोंग इट्स, लेंथ। तो सबसे ऐसे एज्यूम कर लीजिए ये हमारा क्या है, एक रेक्टेंगुलर सीट है। ठीक है, मैं ये डायमेंशन यहाँ इस तरीके से बना लेता हूँ, ठीक है, ओके। तो ये हमारा है, इसकी अगर हम बात करें ये कितना है ट्वेंटी टू और ये है हमारा कितना आपका है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। अब इसकी लेंथ के अराउंड इन्होंने क्या करा, एक सिलेंडर बना लिया, तो अगर आप देखें तो इसको अगर आप एक रैप करते हैं, रैप करेंगे तो क्या होगा, एक इस तरीके से लेंथ के अराउंड किया है, ये चीज याद रखना। तो इसकी जो हाइट होगी सिलेंडर की वो तो एज इट इज रहने वाली है, यानी कि जो इसकी डायमेंशन हाइट की कितनी हो गई आपकी टेन सेंटीमीटर, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी, ये जो ऊपर वाला सर्कल है और नीचे वाला सर्कल है, तो अगर हम इसकी बात करें तो ये जो लेंथ है इसी को तो हमने क्या करा है, इसी को फोल्ड करके हमने क्या करा है, एक सिलेंडर बनाया। यानी कि अगर आप एक धागा ले लें, उसी को फोल्ड कर दें, एक सर्कल बना दें, तो बेसिकली क्या होगा, जो उस सर्कल का पेरीमीटर होगा और उस सर्कल का जो पेरीमीटर होगा और ये जो लेंथ होगी वो दोनों ही इक्वल होंगी। तो अब इस चीज का यूज करके हम क्या कह सकते हैं, दैट पेरीमीटर ऑफ, uh, लेंथ किसके इक्वल हो जाएगा, circumference of circle of आपका सिलेंडर, ठीक है। अब क्यों होगा, मैंने फिर एक बार फिर बता दे रहा हूं। आप एक धागा लीजिए, अब आप एक लंबा धागा लेंगे, अब अगर उसको सर्कल फॉर्म में बनाएँगे तो जितनी लंबाई होगी वो सरकमफ्रेंस के इक्वल ही तो होगी। ऐसा थोड़े है कि आपका जो है, अ, अ, जब आपने सर्कल उसका बनाया तो उसकी लंबाई कम या ज्यादा हुई, ऐसा नहीं है ना। तो इस वजह से हमने क्या लिखा, पेरीमीटर ऑफ लेंथ किसके इक्वल होगा, circumference of circle of cylinder. यानी कि अगर आप दूसरी भाषा में कहें तो बेस कह सकते हो, ठीक है। चलिए, तो लेंथ कितना था 22 और सरकमफ्रेंस कितना होता है two pi R, two pi R होता है। तो इससे क्या होगा, हमें रेडियस मिल जाएगा एंड हम लेटरल सरफेस एरिया निकाल सकते हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं। ये 11 हो गया, रेडियस कितना हो जाएगा 11 अपॉन पाई और 11 अपॉन 22 अपॉन 7, 7 ऊपर चला गया तो ये हो जाएगा 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो रेडियस कितना आ गया आपका, 3 पॉइंट, सिलेंडर का रेडियस आया 3.5 सेंटीमीटर। अब लेटरल सरफेस एरिया ही तो निकालना है, तो आसान सा है, कैसे निकालना है देख लेते हैं। तो LSA is equal to two pi R H, twenty two upon seven, radius कितना है 3.5 था, थर्टी फाइव अपॉन टेन लिख लो, हाइट आपकी 10 है ही है, ये ये कट गया, कितना आसान है, फाइव टू द टेन, टेन इंटू ट्वेंटी, टू ट्वेंटी आपका सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ गया।